Hello friends, good morning, welcome to M classes. जय हिंद, कैसे हो आप सभी? आज की क्लास में एक दिसंबर के करंट अफेयर, महत्वपूर्ण current affairs आपके सामने मैं लेकर के आ गया हूँ। देर ना करते हुए क्लास को स्टार्ट करता हूँ और इसमें पहली न्यूज़ है आपके सामने कि चार्ली मंगर कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया। ये महत्वपूर्ण व्यक्ति हैं जिनका हाल ही में निधन हुआ है। चार्ली मंगर, बताओ ये कौन थे? तो आपको बता दूं ये चार्ली मंगर जो थे ये अमेरिकी फेमस व्यापारी हैं और जिनका हाल ही में निधन हुआ है। और इसके बारे में आपने पढ़ा होगा कि ये दुनिया के सातवें सबसे अमीर व्यक्ति भी हैं। और डिटेल से इसके बारे में जान लो आपके सामने सब कुछ कि चार्ली मंगर एक अमेरिकी व्यापारी, निवेशक और परोपकारी व्यक्ति थे और इनका निधन हुआ है 28 नवंबर 2023 को। और याद रखना ये दिग्गज निवेशक वॉरेन बफेट द्वारा नियंत्रित समूह बर्कशायर के उपाध्यक्ष भी थे। यानी जो निवेशक हैं वॉरेन बफेट, जिनके द्वारा नियंत्रित एक समूह है बर्कशायर, इसके ये उपाध्यक्ष भी थे। और इन्हें वॉरेन बफेट का राइट हैंड भी कहा जाता था। वॉरेन बफेट का इन्हें रा, राइट हैंड भी कहा जाता था। और फोर्ब्स की जो सूची आई थी 2023 की, उसके अनुसार ये जो व्यक्ति, इनकी जो नेटवर्थ थी 2.6 बिलियन डॉलर यानी इक्कीस पॉइंट छः हज़ार करोड़ रुपए थी। इस तरह से ये दुनिया के सातवें सबसे अमीर व्यक्ति थे। और वॉरेन बफेट के बारे में देख लो कि ये एक अमेरिकी बिजनेसमैन, मैग्रेट, निवेशक और परोपकारी हैं। ये अमेरिकी बिजनेस मैग्रेट, निवेशक और परोपकारी व्यक्ति हैं ये वॉरेन बफेट। और ये वर्तमान में बर्कशायर हैथवे के अध्यक्ष और सीईओ हैं। और देखो नवंबर 2023 तक उनकी कुल पूंजी, जो ये व्यक्ति अभी मरे हैं, क्या नाम है इनका, चार्ली मंगर। चार्ली मंगर, दोबारा याद कर लो अच्छे से नाम, चार्ली मंगर, जिनका हाल ही में निधन हुआ है चार्ली मंगर का। तो इसके बारे में और बता दूं कि 2023 तक इनकी कुल संपत्ति 118 बिलियन डॉलर थी, 118 बिलियन डॉलर। और इसी तरह से ये दुनिया के सातवें सबसे अमीर व्यक्ति थे। देखो पहले तो सबसे एलन मस्क दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति हैं, ठीक है, और इंडिया के मुकेश अंबानी हैं। लेकिन ये जो ये जो चार्ली मंगर जो मरे हैं, इनकी जो नेटवर्थ थी 118 बिलियन डॉलर थी। इस वजह से ये दुनिया के सातवें सबसे अमीर व्यक्ति थे, ठीक है। अब देखो सेकंड न्यूज है कि चौवनवे I F F I दो हज़ार तेईस में, चौवनवे I F F I दो हज़ार तेईस में गोल्डन पीकॉक सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया है? जो गोवा में ये प्रतियोगिता हुई है चौवनवीं I F F I दो हज़ार तेईस में गोल्डन पीकॉक सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड दिया गया है एंडलेस बॉर्डर्स को। एंडलेस बॉर्डर्स को दिया गया है ये सर्वश्रेष्ठ पीकॉक फिल्म का। और इसमें डिटेल से देखो कि गोवा में गोवा में आयोजित किए गए इस चौवनवे भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में गोल्डन पीकॉक सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड एंडलेस बॉर्डर्स को प्रदान किया गया है। एंडलेस बॉर्डर्स को याद रखना, किस फिल्म को? एंडलेस बॉर्डर्स को।
और एंडलेस बॉर्डर्स एक फारसी फ़िल्म है, ये भी याद रख लेना किस भाषा की फ़िल्म है, फारसी भाषा की। और इसके निर्देशक हैं अब्बास अमीनी। अब्बास अमीनी के द्वारा ये एंडलेस बॉर्डर्स निर्देशित की गई है ये फ़िल्म। और देखो आगे जानते हैं इसमें कि इसी फ़िल्म के एक अभिनेता हैं या फिर और देखो इसमें एंडलेस बॉर्डर्स में मुख्य भूमिका निभाने वाले पोरिया रहीमी सेम को सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का सिल्वर पीकॉक अवार्ड भी दिया गया है। एंडलेस बॉर्डर सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म तो बनी है, इसके जो अभिनेता हैं उन्हें भी अब सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का सिल्वर पीकॉक अवार्ड दिया गया है पोरिया रहीमी सेम को। और अभिनेत्री भी देख लो कि फ्रांसीसी अभिनेत्री हैं, ये आपके सामने दिख रही होंगी। फ्रांसीसी अभिनेत्री मेलानी थियरी को party of few party of fools के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री अभिनेत्री के लिए सिल्वर पीकॉक अवार्ड से सम्मानित किया गया है मेलानी थियरी को, मेलानी थियोरी थियरी को। चौवनवा जो I F F I international पुरस्कार जो, जो दिया गया है उसमें सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री मेलानी थियरी को चुना गया है, फ्रांस की हैं ये। अब देखो क्वेश्चन नंबर सेकंड है, थर्ड है, किस राज्य वन विभाग ने प्रोजेक्ट लायन के हिस्से के रूप में वर्धा वन्यजीव अभ्यारण्य को शेरों का दूसरा घर बनाया है या बनाने का प्रस्ताव रखा है? तो याद रखना ये गुजरात में पड़ता है। वर्धा वन्यजीव अभ्यारण्य एशियाई शेरों का दूसरा घर बनने जा रहा है और गुजरात वन विभाग ने प्रोजेक्ट लायन को लायन के हिस्से के रूप में वी डब्ल्यू एल एस को शेरों का दूसरा घर बनाने का प्रस्ताव रखा है। तो याद रख लेना ये वर्धा वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? गुजरात में। और प्रोजेक्ट लायन के हिस्से के रूप में वर्धा वन्यजीव अभ्यारण्य को शेरों का दूसरा घर बनाने का गुजरात के द्वारा, गुजरात सरकार के द्वारा प्रस्ताव रखा गया है। आगे देखो अब इसमें महत्वपूर्ण पॉइंट है, ये पर्यावरण मंत्रालय ने किस अभ्यारण्य को इको सेंसिटिव जोन के रूप में नामित किया है? तो ये ताल छापर अभ्यारण्य है, इसको इको सेंसिटिव जोन के रूप में पर्यावरण मंत्रालय ने नामित किया है। धौलपुर करौली ये राजस्थान में है, चौवनवा अभ्यारण्य बना है और इसका संबंध राजस्थान से, याद रखना। वीरांगना दुर्गावती ये मध्य प्रदेश का सातवां और लेकिन देखा जाए तो ये मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य भी बन गया है और ये मध्य प्रदेश में स्थित है, ठीक है। और इसमें कुल बाघों की संख्या 28 है। कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य को किस राज्य के दूसरे बाघ रिजर्व के रूप में विकसित किया जा रहा है? तो किया गया है या फिर ऐसे समझ लो ये बिहार में है कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य, कहाँ पर? बिहार में। अब देखो क्वेश्चन नंबर चार है आपके सामने, थोड़ा स्पीड से लेता हूँ जिससे कि आपका टाइम भी कम लगे, ठीक है, या फिर आप वीडियो को स्लो भी करके देख सकते हो, आपको लगे टाइम ज़्यादा लग रहा है तो वीडियो को तेज़ भी कर सकते करके देखते देख सकते हो। लेकिन मैं कंटेंट अपनी तरफ से आपके लिए अच्छे से अच्छा रखने की कोशिश करूँगा जो आपके काम आए आगे, ठीक है। बस क्लास को एंड तक देखते रहो, दस क्वेश्चन रखता हूँ लेकिन उससे संबंधित आप फैक्ट देखोगे तो उस हिसाब से देखोगे तो तकरीबन सौ प्लस क्वेश्चन हो जाते हैं।
अब देखो क्वेश्चन नंबर चार है इसमें, किस राज्य की सिलक्यारी सुरंग में फंसे इकतालीस श्रमिकों को सुरक्षित बाहर निकाला गया है? देखो अभी ये बहुत दिन, बहुत ही फ़ेमस चर्चा में न्यूज़ थी, बारह नवंबर से फंसे हुए थे इकतालीस मजदूर और ये सिलक्यारी सुरंग उत्तराखंड में पड़ती है। ठीक है, आपने देखा होगा इसमें ये जो इसका कार्य चल रहा था तो बीच में इसमें धसाव हो गया था, जिस कारण से ये मजदूर फंस गए थे। तो ये उत्तराखंड में स्थित है सिलक्यारी सुरंग, कहाँ पर? उत्तराखंड में। और इसके बारे में डिटेल से जानते हैं। ये देखो, उत्तराखंड की सिलक्यारी सुरंग में फंसे सभी इकतालीस श्रमिकों को सत्रह दिन के बाद सुरक्षित निकाल लिया गया है। और सिलक्यारी सुरंग में साठ मीटर के हिस्से में मलबा गिरने के बाद ये मजदूर बारह नवंबर से फंसे हुए थे। या फिर और समझ लो डीपली कि ये तकरीबन 400 घंटे उसके अंदर रहे हैं। 400 घंटे काफ़ी हो जाते हैं। और एनडीआरएफ और उत्तराखंड एसडीआरएफ की टीमों ने श्रमिकों को बाहर निकालने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। एनडीआरएफ और उत्तराखंड एसडीआरएफ, पूछा जा सकता है कि किन टीमों ने एनडीआरएफ और उत्तराखंड एसडीआरएफ। अब देखो, रेस्क्यू ऑपरेशन में ऑगर मशीन से सैंतालीस मीटर तक स्टार्टिंग में खुदाई की गई थी। आपने न्यूज़ जब देखी होगी तो देखा होगा कि ऑगर मशीन से खुदाई की जा रही है। जैसे ही ये तकरीबन 50 मीटर के करीब खुदाई पर पहुँची तभी ये ख़राब हो गई और चिंताएँ बढ़ती गई, धुआएँ सब, मतलब ये समझो कि बहुत अधिक परेशानी बढ़ा दी थी इसने। काफ़ी प्रयत्न करने के बाद फिर इन्हें निकाला गया है बाहर। और देखो, उत्तराखंड में सिलक्यारा वेंड बारकोट सुरंग चार धाम ऑल वेदर रोड परियोजना का हिस्सा है। किसका? बैंड बारकोट सुरंग जो है ये सिलक्यारा बैंड बारकोट सुरंग चार धाम ऑल वेदर रोड परियोजना का हिस्सा है और इसका निर्माण नवयुग इंजीनियरिंग कंस्ट्रक्शन लिमिटेड द्वारा किया जा रहा है। किसके द्वारा? Navyug engineering Navyug engineering construction limited के द्वारा। और सुरंग की कुल लंबाई जो है ये 4.5 किलोमीटर लंबी है, या फिर मील में देखें तो 2.8 मील लंबी है। और इसको बनाने की योजना है, यानी ये बनाई जा रही है 4.5 किलोमीटर लंबी। और ये धरासू को यमुनोत्री से जोड़ेगी, यानी धरासू को यमुनोत्री से। अब देखो ये कुछ वैज्ञानिक यंत्र हैं, उसके उपयोग या कार्य के बारे में भी जान लो कि जैसे अल्टीमीटर है, अल्टीमीटर का प्रयोग किया जाता है, ऊंचाई मापक यंत्र है ये, और इसका उपयोग किया जाता है विमानों में। कहाँ पर? विमानों की ऊंचाई मापने के लिए अल्टीमीटर का उपयोग किया जाता है। और एनीमोमीटर, इससे वायु के बल तथा गति को मापा जाता है। एनीमोमीटर के द्वारा वायु के बल तथा गति को मापा जाता है, या वायु की दिशा भी बताता है एनीमोमीटर। अब ये ऑडियोमीटर, ऑडियोमीटर यह ध्वनि की तीव्रता को मापता है। ऑडियो से समझ रहे होंगे, ऑडियोमीटर ध्वनि की तीव्रता को मापता है।
बैरोमीटर, बैरोमीटर ये वायुदाब को मापने का यंत्र है। बाइनोक्यूलर, यह उपकरण दूर की वस्तुएँ देखने के काम आता है। बाइनोक्यूलर ये दूर की वस्तुएँ देखने के काम आता है। साइटोट्रॉन, साइटोट्रॉन के द्वारा कृत्रिम मौसम उत्पन्न करने में काम आने वाला यह यंत्र है। साइटोट्रॉन जो है कृत्रिम मौसम उत्पन्न करने में काम आने वाला यंत्र है। और डायनेमोमीटर, डायनेमोमीटर ये विद्युत शक्ति को मापने का यंत्र है। क्वेश्चन नंबर पाँच देखो कि भारतीय मूल के पूर्व सांसद या संसद देव शर्मा ने किस देश की सीनेट में सीट जीती है। देखो भारत की संसद है, उसी हिसाब से सीनेट के बारे में देखा जाए तो ये ऑस्ट्रेलिया की संसद को क्या कहा जाता है? सीनेट। ऑस्ट्रेलिया की संसद को सीनेट कहा जाता है। और जापान की, उसी तरह से जापान की भी पढ़ा होगा डायट, डायट ही है क्या? चलो बताओ जापान की संसद को क्या कहा जाता है? तो ऑस्ट्रेलिया में ये इन्होंने सीट जीती है। संसद देव शर्मा ने कहाँ पर सीट जीती है? ऑस्ट्रेलिया की सीनेट में। किसे हाल ही में हेल्थ केयर, किसे हाल ही में हेल्थ केयर संचार में उत्कृष्ट योगदान के लिए पीआरएसआई नेशनल अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो ये सुगंती सुंदर राज को, सुगंती सुंदर राज को सम्मानित किया गया है। अब बीसीसीआई के बारे में जान लो, जो भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड है उसके बारे में कि इसकी स्थापना हुई थी दिसंबर 1928 में और इसका मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में है। बीसीसीआई का मुख्यालय मुंबई में और इसकी स्थापना 1928 को हुई थी और इसके अध्यक्ष हैं इस टाइम रोजर बिन्नी, स्टुअर्ट बिन्नी के पिता हैं रोजर बिन्नी और इसके अध्यक्ष हैं और उपाध्यक्ष हैं राजीव शुक्ला। और इसके सचिव बीसीसीआई के सचिव हैं जय शाह। कौन है? जय शाह। और मुख्य राष्ट्रीय चयनकर्ता हैं अजीत अगरकर और पुरुषों की टीम के मुख्य कोच हैं राहुल द्रविड़। अभी कल की भी न्यूज में आया था, अखबार में पढ़ा होगा कि राहुल द्रविड़ का कार्यकाल और दो साल के लिए बढ़ा दिया है। दो साल के लिए पहले ये चुने गए थे तो और आगे बढ़ा दिया है फिर इन्हें। और भारतीय क्रिकेट का ये शासी निकाय है बीसीसीआई जो है। अब देखो इसमें कुछ अध्यक्षों के बारे में देख लो, खेल संस्थाओं के, जैसे आईसीसी है, इसके अध्यक्ष हैं ग्रेग बर्कले। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ है एफआईएच, इसके अध्यक्ष हैं तैयब इकराम। हॉकी इंडिया के अध्यक्ष हैं दिलीप टिर्की। और फीफा के अध्यक्ष हैं, फीफा के हैं गियानी इन्फेंटिनो। गियानी इन्फेंटिनो किसके हैं? फीफा के अध्यक्ष हैं। और खेल संस्था ये तो हो गए। अब क्वेश्चन नंबर सात देखो कि किस देश में अंगकोर वाट मंदिर को दुनिया का आठवां अजूबा चुना गया है। तो ये कल की भी न्यूज में पढ़ाया था मैंने, ये कंबोडिया में स्थित है और दुनिया का सबसे बड़ा मंदिर है और विष्णु भगवान को समर्पित मंदिर है ये अंगकोर वाट मंदिर जो है।
और ये आप बता दो कमेंट बॉक्स में कि इसको बनवाया किसने था, क्योंकि मैंने कल पढ़ा दिया है तो उसी हिसाब से बतवा दो। देखता हूँ, बताता हूँ, देखता हूँ कितनों को पता है ये अंगकोर वाट मंदिर जो है इसको किसने बनाया था। और ये दुनिया का आठवां अजूबा बनाया गया है। अभी देखो अंतर्राष्ट्रीय नियुक्तियाँ जो हाल ही में हुई हैं। क्रिस्टोफर लक्सन ये न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री बने, क्रिस्टोफर लक्सन। और ल्यूक फ्रीडेन ये लग्जमबर्ग के प्रधानमंत्री, जेवियर माइली ये अर्जेंटीना के राष्ट्रपति जेवियर माइली, और थ्रेता थाविसिन श्रेथा थाविसिन श्रेथा थाविसिन ये थाईलैंड के प्रधानमंत्री बने। अब देखो क्वेश्चन नंबर आठ है इसमें, वर्ष 2024 में कौन सा शहर साहित्य महोत्सव की मेजबानी करेगा? तो ये अमृतसर करेगा। अमृतसर, पंजाब, चंडीगढ़, ये पंजाब में पड़ता है ये अमृतसर। स्वर्ण स्वर्ण मंदिर भी यहाँ पर स्थित है। तो ये सैन्य साहित्य महोत्सव की मेजबानी करेगा 2024 में। देखो अंतर्राष्ट्रीय जगुआर दिवस किस कब मनाया जाता है? तो याद रखना अंतर्राष्ट्रीय जगुआर दिवस 29 नवंबर को मनाया जाता है। जगुआर दिवस 29 नवंबर को महत्वपूर्ण दिवस है। अब ये दिसंबर के स्पीड से देखो कि 9 दिसंबर को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस, और 10 दिसंबर को मानवाधिकार दिवस, 11 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय पर्वतीय दिवस, 13 दिसंबर को राष्ट्रीय अश्व दिवस, 14 दिसंबर को राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस, 18 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस, 22 दिसंबर को राष्ट्रीय गणित दिवस ये पूछा जाता है, याद रखना 22 दिसंबर को राष्ट्रीय गणित दिवस, 24 दिसंबर को राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस और 25 दिसंबर को सुशासन दिवस। ये तीन तो महत्वपूर्ण है आपके सामने, ये तो अच्छे से याद कर लो, कंठस्थ हो जाने चाहिए। 22 दिसंबर को राष्ट्रीय गणित दिवस, 24 दिसंबर को राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस और 25 दिसंबर को सुशासन दिवस। अब देखो लास्ट न्यूज है आपके सामने, किसे फिल्म फेयर ओटीटी अवार्ड 2023 में बेस्ट सीरीज का अवार्ड दिया गया है? ओटीटी अवार्ड 2023 में बेस्ट सीरीज का अवार्ड तो स्कूप को दिया गया है। इसके बारे में देख लो, फिल्म फेयर ओटीटी अवार्ड 2023 में बेस्ट सीरीज का अवार्ड करिश्मा तन्ना की स्कूप को दिया गया है। ये करिश्मा तन्ना की सीरीज है और इसे बेस्ट स्कूप को बेस्ट सीरीज का अवार्ड दिया गया है। अब ये वन लाइनर के रूप में महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कुछ एक दो मिनट में देखते हैं इन्हें। किसे सत्यजीत सत्यजीत रे फिल्म टेलीविज़न संस्थान के अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया है? सुरेश गोपी को। हरियाणा सरकार ने किसे हरियाणा फिल्म और मनोरंजन नीति के गवर्निंग काउंसिल का अध्यक्ष चुना है? तो ये मीता वशिष्ठ को चुना है। भारतीय फिल्म फेस्टिवल मेलबर्न यानी I F M I F F M 2023 में किसे बेस्ट फिल्म का अवार्ड दिया है? सीतारामम को।
भारत की किस शॉर्ट फ़िल्म ने ऑस्कर 2023 में बेस्ट डॉक्यूमेंट्री का पुरस्कार जीता है? तो द एलिफेंट वेस्पर्स ने जीता है, ये पढ़ा होगा आपने। भारत के किस राज्य में 2025 तक दुनिया का सबसे बड़ा राम मंदिर बनेगा? तो ये बिहार में बनेगा। और यूबीआई ग्लोबल ने किस राज्य के स्टार्टअप मिशन को दुनिया के नंबर एक सार्वजनिक व्यापार इंक्यूबेटर के रूप में दर्जा दिया है? तो यह केरल का है। किस राज्य में दुनिया का तीसरा और भारत का दूसरा क्रिकेट स्टेडियम बनेगा? तो ये राजस्थान के जयपुर में बनेगा। और दुनिया का सबसे बड़ा स्टेडियम है अहमदाबाद में नरेंद्र मोदी स्टेडियम, मोटेरा भी कहते हैं, मोटेरा स्टेडियम। कौन सी भारतीय पार्टी दुनिया की पूरी पहली पूरी तरह से डिजिटल पार्टी बन गई है? तो याद रखना, भारतीय पार्टी जो है दुनिया की पूरी तरह से डिजिटल पार्टी बन गई है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखना। अब देखो, ये आज का सवाल है आपके लिए कि खेलो इंडिया गेम्स में 2023 के लिए शुभंकर किसे बनाया गया है खेलो इंडिया गेम्स में? तो ये बताना है आपको कमेंट बॉक्स में। राज्यवर्धन की मृत्यु के बाद हर्षवर्धन सिंहासन पर बैठा था, ये भी हिस्ट्री में पढ़ा होगा आपने कि राज्यवर्धन जो था ये हर्षवर्धन का बड़ा भाई था और इसकी मृत्यु के बाद हर्षवर्धन बैठा था। और हर्षवर्धन का पिता था प्रभाकर वर्मन और हर्षवर्धन की बहन थी राज्यश्री। ठीक है, तो याद रखना 606 एडी में बैठा था ये सिंहासन पर और हर्षवर्धन को पराजित किया था पुलकेशन द्वितीय ने, याद रखना, नर्मदा नदी के किनारे। और बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश दिया था सारनाथ में, कहाँ पर? सारनाथ में दिया था। और इसी उपदेश देने की घटना को कहा गया था धर्मचक्र प्रवर्तन। और जब ये घर से निकले निकले थे तो उसको कहा गया था महावीर निष्क्रमण। ठीक है, याद रखना। और महापरिनिर्वाण मोक्ष प्राप्ति को कहा गया था इनकी को, जब इनका देहांत हुआ था तो। अब देखो, ऋग्वैदिक काल में आर्य लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो याद रखना कृषि करना था इनका मुख्य व्यवसाय आर्यों का। और किस वेद में प्राचीन वैदिक युग की संस्कृति के बारे में सूचना दी गई है? तो ऋग्वेद में दी गई है। जैसे आपने पढ़ा होगा चार वेद हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। तो वेद में प्राचीन वैदिक युग की संस्कृति के बारे में सूचना दी गई है ऋग्वेद में। और ऋग्वेद का उल्लेख किस में मिलता है? तो ऋषभदेव का उल्लेख, जो जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर थे ऋषभदेव, उनका उल्लेख मिलता है ऋग्वेद में। और चौबीसवें तीर्थंकर थे महावीर स्वामी। तो इस तरह से दोस्तों आज आज की क्लास यहीं पर कंप्लीट होती है। एक नवंबर की बताओ कैसी लगी, क्या सीखने को मिला, कितने अच्छे क्वेश्चन लगे और क्या सुधार करने की ज़रूरत है, सब कुछ कमेंट बॉक्स में बताओ। उसी हिसाब से मैं डेली अपनी तरफ से कुछ ना कुछ सुधार करूँगा। अच्छे से अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करने की डेली कोशिश करता रहता हूँ मैं आपके लिए। और यह भी सोचता रहता हूँ कि आपका कम से कम समय लूँ, जिससे कि आप भी बोर ना हो। अगर ज़्यादा समय लगे, अगर मेरी स्पीड स्लो लगे तो वो भी बताना, और तेज़ करूँगा। अगर तेज़ लगे तो वो भी बताना, थोड़ी कम कर दूँगा। लेकिन आपको अच्छी लगनी चाहिए, आपको समझ में आना चाहिए, मेरा मेन मकसद यही है बस, ठीक है। तो आज की क्लास को यहीं रखता हूँ, पढ़ते रहो, हंसते खेलते कूदते मुस्कुराते रहो। फिर कल मिलते हैं दो नवंबर दो दिसंबर के current affairs के साथ। बाय।